नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ Realme और Modorola Company के स्मार्टफॉन जिसमें हमारे पास पहला स्मार्टफॉन Realme C-Series का C63 और दूसरा Modorola Moto G-Series का Z24 Power तो आज हम करेंगे इन दोनों की एन्बॉक्सिंग और कंपेरिजन एक साथ और देखिंगे कौन सा स्मार्टफॉन आपके लिए रहेगा सबसे बेस्ट वीडियो में अंतक बने रहेगा दोस्तों आपके सीधे सीधे 1000 रुपे बच जाएंगे और आपको एक बहतार स्मार्टफॉन भी मिल जाएगा तो चलिए दोस्तों फटाफट से दोनों के बॉक्स को उपन कर लेते हैं आप भी चैनल फे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर दीजे क्योंकि ऐसी वीडियो आपके लिए रेगुलर में यहाँ पर लाता रहता हूँ शुरुवात Realme C63 से करते हैं तो दोस्तों सबसे उपर एक मेनी बॉक्स आपको नजर आएगा मेक इट रियल लिखा हूँ है इस बॉक्स पर बैक साइड में सिम इजक्टर पिन लेता है युएस्टी केविल आपको इसमें वाइट कलर की टाइप एटू टैट सी मिलती है लैंत और क्वाल्टी भी बढ़िया दी गई है आते हैं पॉन तो सपोर्ट करेगा ठाटी वाट तक लेकिन फिर भी इसमें भी आपको फास्ट चार्जर मिल रहा है टाइप एट टू टैट सी विसमें भी मिलती है ब्लैक कलर की और अब आते हैं दोनों स्मार्ट फॉन पर दोनों स्मार्ट फॉन का फ्रेंट लुक देखे दोस्तो सबसे पहला अंतर साइज का है यहां पर रियल मी साइज में ज़्यादा बड़ा है लेकिन ये ड्रॉप नॉस डिस्प्ले के साथ आता है जबकि मोटो पर आपको पंच होल डिस्प्ले मिलती है लेकिन कोई प्रिअप्लाइड स्क्रेच गार्ड आपको मोटो पर लगा जब भी नया smartphone purchase करो एक अच्छा सा tempered glass जो रूल लगा लीजिए, दोनों की power को मैंने एक साथ on किया था, यहां पर realme fast on हो गया है, अब back side का look देखे, plastic polycarbonate body मिलती है दोस्तों moto में, और यहां जो realme है इस पर आपको leather finishing मिलती है, पीछे की side आप देख सकते हैं, पूरे dot dot नज दिया गया है, सेंटर में moto का logo दिया गया है, आप दोनों की camera medul आपको अलग-अलग type के देखने को मिलेंगे, moto का जो camera का frame है वो हलका उठा हुआ है, और lens उठे हुए नहीं है, दोस्तों lens पर एक ring मिलती है, जिससे lens की safety हो जाती है, अगर आप नीचे भी रख देते हो, तो lens डिरेक्ट जमीन पर नहीं टकराएंगे, वहीं पर आपको real में में rings मिलती है, और ये frame काफी बढ़िया लग रहा है, बिलकुल iPhone से inspire हो के बना हुआ है, तो अच्छा look दे रहा है दोस्तों, पूरा frame भी आपको थोड़ा उठा हुआ नजर आएगा, lens पर आपको safety देने के ring मिल जाती है, अब जो main primary camera दोनों smartphone में मिल रहे हैं, वो दोनों में आपको 50MP के दिये गए है, यहां AI lens camera और यहां 2MP का micro sensor camera दिया गया है, LED flash light भी दोनों के rear में आपको मिल जाएगी, और front में जो selfie camera है, वो ज़्यादा मिलता है आपको motor में, 16MP का selfie camera, जबकि realme में आपको only 8MP विक्सल का selfie camera दिया गया है, दोनों smartphone के corner rounded, side frame विलकुल flat, right side में power on key, volume rockers, finger fin sensor, उपर की side आपको motor में dolby atoms का support भी मिल जाता है, जो कि आपको realme में नहीं मिलेगा, 3.5 mm का audio jack भी उपर की side दिया है, लेट साइड में दोनों की sim tray है, और bottom में 3.5 mm का audio jack, realme का, बाकि दोनों के primary mic charging jack और speakers दिये गए है, अब दोनों smartphone तो already हमने boot करके रखे हुए है, इनकी जो brightness है, इसे भी 100% किया हुआ है, तो display को करीब से देखे, दोनों display में आपको colors तो काफी बढ़िया मिल जाते हैं, लेकिन brightness की कमी लग रही है, only 450 nits तक की ही peak brightness मिलेगी दोनों smartphone में, थोड़ी brightness बढ स्क्रॉल अप करते ही, phone में मौझूद सारी application हमें आपर देख जाती है, लेकिन दोस्तो मोटो में आपको काफी अब तक clean UI देखने को मिलेगा, कोई file to preinstall application नजर नहीं आएगी, सारे के सारे google की और से useful application दी गई है, जबकि real में में आपको कहीं सारे file to preinstall application के साथ, file to game install मिल जाएंगे, चाओ तो आप इन्हें अनिस्टॉल भी कर सकते हैं, दोनों स्मार्टफोन का जो touch है, वो काफी smooth और fast मिलेगा, 90Hz के refresh rate के साथ आ रहे हैं, बात करते हैं, डिस्प्ले की, तो 6.74 इंच की HD plus IPS LCD के साथ real में आता है, जिसका aspect ratio 269, screen resolution 720 to 1600 pixel, और pixel density 260 PBI की मिलती है, वह मोटो में आपको 6.56 इंच की HD plus IPS LCD दी गई है, जिसका aspect ratio 269, screen resolution 720 to 1612 pixel, pixel density 269 PBI की मिलती है, थिकनेस में अंतर है, 7.74 मिलिमेटर के थिकनेस मिलती है, रियल में में और 8.99 मिलिमेटर के थिकनेस मिलती है, मोटो में, यह मोटा स्मार्टफोन और भारी भी है, 197 ग्राम का, जबक यह 189 ग्राम का है दोस्तो, ऐसा इसलिए, क्योंकि रियल में C63 पर आपको only 5000 इमेज की बैटरी लगी हुई मिलती है, जबकि मोटो पर 6000 इमेज की बैटरी लगी हुई है, इसलिए तो इसका नाम पावर रखा गया है, और इसका weight फिर भी 200 ग्राम से उपन नहीं गया दोस्त 23, 1.8 GHz के Octagor प्रोसेसर और Unisoc T612 के चिपसेट के साथ आ रहा है, वहीं जो मोटो है, 2 GHz के Octagor प्रोसेसर और MediaTek Helios Z85 के चिपसेट के साथ आ रहा है, दोनों में मिलती है 4GB RAM, 128GB का storage, virtual RAM का support दिया गया है, expendable memory को 1TW तक बढ़ा सकते हैं, इसके अलावा दोस्तो, 12NM का fabrication, Mali G52 के graphic आपको दोनों smartphone में मिल जाएंगे, एक छोटी सी नजर दोनों smartphone के camera पे डालते हैं, तो rear camera हमने दोनों के open कर लिया है, तो camera quality दोनों की काफी बढ़िया है, थोड़े से natural color moto के camera से लग रहा है, zooming power जो है, moto में only 4X तक की है, जबकि realme में आपको 10X तक की zoom quality मिल जाएग इसका support दिया गया है, अब जो front camera है, वहाँ पर आपको काफी बड़ा अंतर नजर आ रहा होगा दोस्तों, ज्यादा clear, clean, colorful camera आपको moto Z24 power का ही मिलेगा, यहाँ पर आप अंतर साफ साफ नोडिस कर सकते हैं, इसके अलावा zoom support जो है, वो दोनों के front camera में आपको नहीं मिलता है, overall देखा जाए, तो दोनों ही smartphone अपनी विसेश खूबियों के साथ आ रहे हैं दोस्तों, लेकिन भात आती है, मैं कौन सा smartphone पर्चेस करना चाहिए, तो सबसे पहले हम इनका price जान लेते हैं, वहीं से आप समझ जाओगे दोस्तों, यह realme C63 जो है हाली में launch हुआ है, और 4GB RAM 128GB इस storage के साथ 8999 रुपे का मिल रहा है, वहीं पर अगर आप 1000 रुपे बचाते हो, तो 7999 रुपे में आपको Moto Z24 Power मिल जाएगा, हाला कि 5 मेने पुराना model है, लेकिन फिर भी दोस्तों, rate बहुत सही है, features बहुत सही है, battery backup आपको इसमें तगड़ा मिलेगा, प्रोसेसर भी आप आपको बहुत बढ़िया मिल रहा है, हाला कि Unisoc का भी बढ़िया है, लेकिन अपनी फसन होती है, मुझे MediaTag Helio G85 ज्यादा बैटर लगता है, Unisoc T612 से, कैमरा देखिए दोस्तों, बढ़िया क्वाल्टी का आपको Moto में ही मिल रहा है, सेल्फी लेने के सोखिन हो, तो आपक की design थोड़ा better लग रहा है, इसके अलावा कुछ भी इसमें ज्यादा कुछ खास नहीं है, जबकि इस वाले smartphone में आपको बहुत कुछ खास मिल जाता है, और उपर से bank offer आते हैं, इसका price भी drop होगा, इसका भी drop होगा, तो कुछ percent discount आपको मिल जाएगा,